सिटी ब्यूटीफुल में आए दिन वारदातें सामने आती हैं, जिसमें पुलिस द्वारा जो है उन पर सख्त कार्रवाई भी की जाती है और उनको सलाखों के पीछे भी भेजा जाता है। पर आरोपियों के हौसले इतने बुलंद हैं कि उन्हें पुलिस का भी कोई खौफ नहीं और वो दिन हो या रात दे देते हैं वारदात को अंजाम। आपको बता दें, राम दरबार में बीते दिनों कई जो है मामले सामने आए। अक्टूबर ही माह में करीब तीन वारदातें हुई हैं, तेरह, सतारह और बीस। इन तीनों मामलों में जो है पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर छह आरोपियों को गिरफ्तार किया है। डीएसपी साउथ जसविंदर सिंह निर्देश पर जो थाना प्रभारी राजीव कुमार है और उनकी टीम जो है सब इंस्पेक्टर गुरविंदर सिंह की टीम ने जो है छह आरोपियों को गुप्त सूचना के आधार पर गिरफ्तार किया है और गिरफ्तार किए गए आरोपियों से जो वारदात में इस्तेमाल किए जो हथियार थे उनको भी जो है बरामद कर लिया गया है। पकड़े गए आरोपियों की पहचान रामदरबार निवासी साहिल उर्फ कालू, वासु नानू और रवि करेला, तुषार और अन्य के रूप में हुई है। पुलिस ने आरोपियों को पेश कर जो है रिमांड लिया है। आपको बता दें, पहला मामला जो है तेरह तारीख का है, जब पुलिस जो एक युवक है रामदरबार निवासी, उस पर जो है जानलेवा हमला किया जाता है, जिसमें पुलिस द्वारा जो है आरोपियों के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत जो है केस दर्ज कर जो है दो नाबालिग को जो है गिरफ्तार कर लिया जाता है। और जो दूसरा मामला है वो सतारह तारीख का है, जिस पर नरेश जो रामदरबार निवासी है वह अपने घर से जैसे ही कुछ दूरी निकलता है तो कुछ हमलावर आते हैं और उस पर जो है तेजधार हथियार से जानलेवा हमला कर देते हैं। इस हमले में जो नरेश है उसके कई गंभीर जो है चोटें आती हैं, जिसके बाद पुलिस द्वारा जो है पीड़ित के बयान पर केस दर्ज कर और सीसीटीवी के आधार पर एक आरोपी साहिल उर्फ कालू को जो है गिरफ्तार कर लिया है। वहीं अगर 20 तारीख के जो मामले की बात करें तो 20 तारीख के मामले में आ, पुलिस द्वारा एक वंश नामक जो है युवक था, उस पर जो है जानलेवा हमला किया था, उसके भी जो है कई गंभीर जो है चोटें आई थी, जिस मामले में पुलिस ने वासु नानू को पहले ही गिरफ्तार कर लिया था, जो कि चार दिन के पुलिस रिमांड पर थे। आज उनको जो है जिला अदालत में पेश कर जेल भेजा जाएगा, जबकि जो तीन आरोपी हैं रवि करेला, तुषार और अन्य उन वो जो है पुलिस के दो दिन के रिमांड पर हैं। देखने वाली बात होएगी कि पुलिस इस मामले में पुलिस रिमांड के दौरान इन आरोपियों से क्या कुछ खुलासे कर सकती करा सकती है। आपको बता दें इस हमला जो सतारह तारीख का जो हमला है उसमें अभी भी जो है आरोपी जो हैं फरार हैं। देखने वाली बात होगी कि वो कब तक पुलिस की गिरफ्त में होंगे और अगर इन गिरफ्तारियों के पीछे अगर देखा जाए तो सब इंस्पेक्टर जो कि हल्लो माजरा चौकी इंचार्ज हैं गुरविंदर सिंह, उनकी अहम भूमिका जो है देखने को मिली, क्योंकि इससे पहले भी उन्होंने उनकी टीम ने जो है गुप्त सूचना के आधार पर इन आरोपियों को हिरासत में लिया है। इससे पहले भी उन्होंने एरिया में स्नैचिंग, चोरी, मारपीट, रॉबरी, मर्डर जैसे मामलों की जो है गुत्थी सुलझाई, जिसके बाद उन्हें डीजीपी द्वारा जो है इसका सम्मान भी दिया गया। chandigarh से कैमरामैन रवि के साथ अजीत कुमार झा की रिपोर्ट।
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब।